Hello students, welcome back our YouTube channel study circle 24। Dear students, आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं आपका september मंथ का जो आपका असाइनमेंट है Physics सब्जेक्ट का, उसका। तो चलिए देखते हैं, ये आपका असाइनमेंट नंबर टू है, इसका आंसर देखेंगे। आप देख सकते हैं आपके पास यहाँ पास फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, अपवाह वेग क्या है और अपवाह वेग और धारा वेग में संबंध प्राप्त कीजिए। ठीक है, तो सबसे पहले इसका डेफिनेशन लिखेंगे। अपवाह वेग यानी ड्रिफ्ट वेलोसिटी होती है, मीन्स चालक में इलेक्ट्रॉन विद्युत क्षेत्र के प्रभाव में एक नियत औसत वेग से प्रवाहित होते हैं। इस नियत औसत वेग को अपवाह वेग कहते हैं, इसे वी डी से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, अब इसका रिलेशन देख लेते हैं। सबसे पहले आप ये जो डायग्राम देख रहे हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल इस डायग्राम के लिए आप जो ये पी क्यू देख रहे हैं, ये पी क्यू एक क्या है, एक कंडक्टर है, मीन्स चालक है। ओके, और इसको सर्किट पर बनाया गया है। ये आपके पास सेल है जिसका पॉजिटिव टर्मिनल और नेगेटिव टर्मिनल है, और इस पूरे सर्किट में मीन्स इस चालक में करंट आई फ्लो कर रहे हैं। यहाँ पास करंट आई फ्लो हो रहा है। आई करंट फ्लो करने के बाद इसके अपोजिट डायरेक्शन में आप यहाँ पास देख सकते हैं इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस किया जा रहा है। इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस होने से यहाँ पास इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस हो जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग मान लेते हैं, और इस जो कंडक्टर का लेंथ है वो कितना है, एल। इस कंडक्टर का लेंथ कितना है, स्मॉल एल। मान लेते हैं कि चालक पी क्यू की लंबाई एल तथा अनुप्रस्थ परिच्छेद का जो क्षेत्रफल है वो ए होगा। और आप डायग्राम में अगर देखेंगे इसका क्रॉस सेक्शन एरिया, तो इसको हम बोलते हैं ए। ठीक है, ये दोनों तरफ आप देख पा रहे हैं यहाँ पास ए है, तो इसको बोलेंगे अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल। फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, चालक का आयतन क्षेत्रफल गुणे लंबाई। अब ए इंटू एल हो जाएगा। अब इसके बाद आपको आगे लिखना होगा कि अब यदि चालक के एकांक आयतन में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या n हो तो संपूर्ण चालक में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितना हो जाएगा आपके पास, ए एल एन होगी। यदि प्रत्येक इलेक्ट्रॉन पर आवेश ई है तो चालक पर कुल आवेश Q बराबर ए एल एन ई होगा, राइट। देन यदि विद्युत क्षेत्र के कारण चालक में इलेक्ट्रॉनों का अपवाह वेग, अपवाह वेग को किससे दर्शाते हैं, वी डी से, इसको अनुगमन वेग भी बोला जाता है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी। वी डी है तो आवेश को चालक को पार करने में लगा समय टी बराबर एल बाई वी डी हो जाएगा। तो चालक में प्रवाहित धारा आई बराबर क्यू बाई टी हो गया।
ठीक है, ये फॉर्मूला आ गया आपके पास। अब समीकरण एक और दो से अगर आप लिखेंगे तो आपके पास यहाँ रिलेशन मिल जाएगा, I is equal to A L N E और L by V D, V D ऊपर होगा तो एल से एल कैंसिल हो गया, तो क्या मिलेगा आपको A N E V D. ठीक है, आई यहाँ पास करंट है यानी धारा, एन इलेक्ट्रॉनों की संख्या, ई इलेक्ट्रॉन का आवेश, ए अनुप्रस्थ परिच्छेद का काट का क्षेत्रफल, क्रॉस सेक्शन एरिया बोलते हैं, और वी डी ये है अनुगमन वेग यानी अपवाह वेग। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चंस देख सकते हैं आप, प्रतिरोधकता को परिभाषित कीजिए, उसका डेफिनेशन लिखना है। और चित्र में एक ही धातु के दो चालकों को प्रतिरोधकता क्रमशः P1 और यहाँ पास P2, तो यहाँ पास रो है क्योंकि प्रतिरोधकता को हम किससे दर्शाते हैं, रो वन और रो टू। ठीक है, मीन्स जो प्रतिरोधकता होता है उसको रो से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो यहाँ देखिए रो वन एवं रो टू के अनुपात बताना है आपको डायग्राम से, और रेजिस्टेंस आर वन और आर टू के अनुपात बताना है। तो ये जो डायग्राम दिया हुआ है आप इसमें इसका लेंथ देख सकते हैं, एक का टू सेंटीमीटर है जिसका रेडियस आपके पास आर है, और सेकंड के लिए आपके पास जो इसका दिया हुआ है कंडक्टर का इसका लेंथ फोर सेंटीमीटर है, राइट। अब इसमें आपको इसका अनुपात बताना है। तो प्रतिरोधकता के लिए किसी चालक का सबसे पहले डेफिनेशन लिखेंगे। किसी चालक का किसी निश्चित ताप पर प्रतिरोध जो फॉर्मूला है उसको R is equal to rho into L by A से लिखेंगे, जहां रो क्या है, एक अनुपातिक नियतांक होगा, ठीक है, जिसे चालक का प्रतिरोधकता या फिर विशिष्ट प्रतिरोध कहा जाता है, इसे रो से प्रेजेंट करते हैं। अब इसी इक्वेशन में अगर L का मान वन कर दिया जाए, ठीक है, वन मीटर और A is equal to one metre square कर दिया जाए, तब rho is equal to R आ जाएगा, मतलब प्रतिरोध और प्रतिरोधकता ये दोनों बराबर हो जाएंगे। अतः किसी पदार्थ के एकांक अनुप्रस्थ परिच्छेद वाले एकांक लंबाई के चालक के प्रतिरोध को चालक का प्रतिरोधकता कहते हैं। इसका ऐसा ही मात्रक आप लिख सकते हैं ओम इंटू मीटर, तथा बीमीय जो सूत्र है वो इस प्रकार से हो जाएगा M L cube T to the power minus three and A minus two. ठीक है, इसका अब आपको रेशियो निकालना है। ठीक है, rho one upon rho two is equal to one कीजिए, क्योंकि प्रतिरोधकता किसी पदार्थ का आंकिक गुण हो, होता है और यह पदार्थ के आकार एवं आकृति पर डिपेंड नहीं करता। सेकंड देखिए आपके पास आर वन की वैल्यू आपको लिखना होगा rho into L one by A one, और आर टू के लिए rho two into L two by A two, क्योंकि दोनों तारों की त्रिज्याएं बराबर हैं, दोनों की त्रिज्याएं आपको डायग्राम में दिखाए गए आर हैं, तो उनके अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल भी बराबर होंगे, अर्थात ए वन बराबर ए टू। तो यहाँ पर जो आप ए वन और ए टू देख रहे हैं उसको आप क्या करेंगे, इक्वल करेंगे तो ए वन की वैल्यू भी ए टू हो जाएगी। तो इस प्रकार से ये कैंसिल हो जाएगा, रो से रो कैंसिल हो गया और L one by L two बचेगा। तो ये R one by R two का रेशियो क्या मिलेगा आपको, अनुपात L one by L two. Next L one की वैल्यू टू सेंटीमीटर और एल टू की वैल्यू फोर सेंटीमीटर है। इसकी वैल्यू आप यहाँ पास पुट करेंगे, टू बाई फोर करेंगे, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, मीन्स कितना आएगा आपके पास वन बाई टू, ये आएगा आंसर। नेक्स्ट देखिए, एक एम्पियर पास के लिए परिणामी चुंबकीय क्षेत्र का मान B is equal to mu naught I upon two pi R है और इस संबंध के लिए चार प्रमुख निष्कर्षों की व्याख्या करना है। तो ये आप यहाँ से डायग्राम बनाएंगे जिसकी त्रिज्या आपको यहाँ आर दिखाया गया है, ठीक है। इस संबंध में जो प्राप्त करने के जो निष्कर्ष हैं चार, वो आप यहाँ से लिख सकते हैं। वीडियो को पॉज करके आप इसे लिख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट आप देख सकते हैं सेकंड नंबर का पॉइंट है यहाँ पास, उसे लिखिएगा, और थर्ड नंबर का, ओके ओके थर्ड नंबर में आप देख सकते हैं ये एम्पियर का परिपथीय नियम है जो इंटीग्रेशन ऑफ सरफेस यहाँ पास लागू किया गया है, B dot D L vector पे है और म्यू नॉट आई। और इसे हल करने पे क्या मिलेगा, इसको स्केलर प्रोडक्ट में लिखेंगे, अदिश रूप में लिखेंगे तो B D L cos theta होगा, और थीटा का मान अगर आप जीरो कर दें तो कॉस जीरो का मान एक होता है। इस प्रकार इंटीग्रेशन ऑफ सरफेस क्या मिलेगा आपको, B into D L mu naught I. तो यहाँ से डी एल का इंटीग्रेशन आप इंटीग्रेशन ऑफ सरफेस निकालेंगे तो टू पाई आर आएगा। ओके, तो यहाँ से बी का मान निकाल सकते हैं आप, चुंबकीय क्षेत्र बी बराबर mu naught I by two pi R, यही इसका अभिष्ट संबंध होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक जी और परावैद्युतांक ई और तथा पारगम्यता म्यू की तुलना चार बिंदुओं में आपको करना है। तो बिंदु देख लीजिए, माध्यम हो जाएगा और ऐसा ही पद्धति में माप निर्वात एवं वायु के लिए और मान में परिवर्तन करने पर, तो आप यहाँ से सारी चीज़ों को नोट करेंगे और इसके बाद बीमीय सूत्र होगा, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, विभव प्रवणता को परिभाषित करना है और लंबाई के सापेक्ष विभव में होने वाली कमी को विभव प्रवणता कहा जाता है। विभव प्रवणता वी बाई एल लिखेंगे आप, और जो दूसरा नंबर दिया हुआ इसमें आई का मान ज्ञात करना है, तो आप डायग्राम के अनुसार देख सकते हैं। आई का मान आपके पास जो दिए गए चित्र में संधि बिंदु के पास आने वाली कुल धारा कितना है आप उसे देख सकते हैं। संधि की ओर आने वाली कुल धारा अगर देखें तो कितना है, फाइव और प्लस टू, ठीक है, टोटल मिलाकर कितना हो जाएगा सेवन। और यहाँ से कुल जाने वाली धारा कितनी है, फोर प्लस आई, ठीक है। ये किरचॉफ के नियम से आप इसको बता सकते हैं, क्योंकि संधि की ओर आने वाली धाराओं का योग बराबर संधि की, संधि से दूर जाने वाली धाराओं का बीजगणितीय योग शून्य होता है, ठीक है। सभी का अगर योग करें तो जीरो हो जाएगा और दोनों का अगर बराबर करेंगे तो आपका डेफिनेशन बनता है कि संधि की ओर आने वाली धाराओं का योग बराबर संधि से दूर जाने वाली धाराओं का योग। और एक डेफिनेशन ये भी बनेगा कि संधि पर मिलने वाली समस्त विद्युत धाराओं का बीजगणितीय योग जीरो होता है, ठीक है। तो इसके अनुसार आप अगर देखें तो फाइव प्लस टू और आई प्लस फोर, ठीक है, फाइव प्लस टू सेवन हो गया। फिर इसको आप ट्रांसपोज करिए, पक्षांतर करके सात में चार को आप घटा दीजिए तो कितना मिलेगा, थ्री एम्पियर, ठीक है। एम्पियर लिखेंगे क्योंकि धारा आई का जो मात्रक है वो क्या होता है, एम्पियर होता है। तो ये आपके पास आ गया आंसर। तो इस प्रकार ये वीडियो पूरी तरह से आप लोग के हेल्प के लिए बनाई गई है, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सारे वीडियो के लिंक दिए गए हैं, तो आप वहाँ से भी देखकर बाकी सब्जेक्ट के जो आपके वीडियो अपडेट हो चुके हैं उसे आप लिख सकते हैं, ओके। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही। Thank you and best of luck.